Supreme court में 29 अगस्त को नोट के बदले वोट मामले पर सुनवाई चल रही थी, जिसमें आरोपी हैं तेलंगाना के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी। वहां रेवंत रेड्डी ने एक बयान दिया था अभी हाल ही में कि कविता यानी बीआरएस की लीडर हैं जो दिल्ली शराब नीति घोटाले में अभी उनको बेल मिली है। इसको लेकर उन्होंने कहा था कि इसमें बीआरएस की साठगांठ है बीजेपी की, इसकी वजह से उनको बेल मिली है। 2024 के लोकसभा चुनाव में बीआरएस ने बीजेपी को जीतने में मदद की है। अब इस मामले की 29 अगस्त को सुनवाई हो रही थी। पिछले 2015 में केस था नोट के बदले वोट, जिसमें आरोपी रेवंत रेड्डी हैं, उस मामले की सुनवाई हो रही थी कि उस मामले को स्थानांतरित कर तेलंगाना से भोपाल कर दिया जाए, जिस पर बी आर गवई की अध्यक्षता में ये सुनवाई हो रही थी, जिस पर बी आर गवई ने मुकुल रोहतगी जो रेवंत रेड्डी की तरफ से वकील पेश हुए थे, उन्होंने कहा कि क्या आपने अखबार में आज जो स्टेटमेंट आया है आपने उसको पढ़ा? तो उन्होंने आपको पढ़ना चाहिए कि उन्होंने क्या बयान दिया है कोर्ट पे, न्यायपालिका पे। क्या हम राजनीतिक दलों से राय मशविरा करके हम किसी को बेल देते हैं? ये एक संवैधानिक पद पे बैठे हैं और ऐसे बयान देना शोभा नहीं देता। और उसके बाद से उन्होंने और आपत्ति, कड़ी आपत्ति जताई कि राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता में, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता में उन्हें अदालत को क्यों घसीटना चाहिए, ये सवाल है। क्या हम राजनीतिक दलों से सलाह मशविरा करके आदेश पारित करते हैं? हमें राजनीतिक नेताओं या किसी अन्य द्वारा हमारे फैसलों की आलोचना करने से कोई परेशानी नहीं होती। हम अपने विवेक और शपथ के अनुसार अपना कर्तव्य निभाते हैं। क्या एक मुख्यमंत्री को ऐसा बयान देना चाहिए? संवैधानिक पद पर आसीन व्यक्ति इस तरह बोल रहे हैं, इससे लोगों में भ्रम पैदा होता है, न्यायपालिका पर से विश्वास हटता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो एक संवैधानिक पद पर व्यक्ति बैठा है कि एक राज, एक राज्य का मुख्यमंत्री है और ये, ये इस तरह का बयान देता है कि बीजेपी की वजह से इनको बेल मिली है, तो फिर हम किस लिए बैठे हैं? अगर आपको लगता है कि हम ऐसे कर रहे हैं या ऐसा हो रहा है तो आप हमारे, आप सुनवाई दूसरी जगह से करवा लीजिए। ये सुप्रीम कोर्ट गुस्साया भी उस दौरान। हालांकि ये मामला जब सुनवाई दौरान हो रहा था तो ये मामला साल 2015 का है, जब वो रेवंत रेड्डी कांग्रेस के लीडर नहीं हुआ करते थे, तब टीडीपी के लीडर हुआ करते थे, तेलुगु देशम पार्टी के। तो इसी एक मामले में एक विधान परिषद के किसी सदस्य के चुनाव के लिए उनको एक गिरफ्तार भी किया गया था 50 लाख का कैश देते हुए। उसी मामले में सुनवाई हो रही थी, चूँकि जो रीट दायर किए थे, जो याचिका दायर किए थे, वो याचिका दायर करने वालों का कहना ये था कि चूँकि मौजूदा वक्त में रेवंत रेड्डी मुख्यमंत्री हैं और उन्हीं के अंदर गृह विभाग है और पुलिस भी उन्हीं के अंडर में काम करती है, तो ये जांच जिनके आरोप हैं, जिनके खिलाफ आरोप हैं, तो जांच अच्छे तरीके से नहीं होगा, इसलिए इस मामले को भोपाल ट्रांसफ़र किया जाए। इसी दौरान सुप्रीम कोर्ट ने ये अपनी तल्ख टिप्पणी की, कहा कि हम किसी से पूछ के, किसी राजनीतिक दल से पूछ के कि, कि आ, किसी को हम बेल नहीं देते हैं, बेल उसका अधिकार होता है और हम पॉइंट के आधार पे, मार्किंग के आधार पे हम बेल देते हैं। और इस पे सुप्रीम कोर्ट ने मुकुल रोहतगी को फटकार लगाई। हालांकि मुकुल रोहतगी ने रेवंत रेड्डी की तरफ से माफ़ी भी मांगी। रेवंत रेड्डी ने के कविता के बेल मिलने पर कहा था कि ये बेल बीजेपी के, के साथ साथ साठ गांठ की वजह से इनको बेल मिला है, क्योंकि पंद्रह महीने बाद इसी मामले में दिल्ली कथित दिल्ली शराब घोटाले मामले में अरविंद केजरीवाल को बेल नहीं मिल रही है, मनीष सिसोदिया को पंद्रह महीने बाद बेल मिली, इनको कैसे बेल मिल गई इतनी जल्दी तीन ही चार पाँच महीने में? ये निश्चित रूप से बीजेपी के साथ साठ गांठ की वजह से हुआ है। 2024 में इन्होंने बीजेपी को जीतने में मदद की। ऐसे सारे कई बयान रेवंत रेड्डी ने दिया है, जो मुख्यमंत्री अभी वो तेलंगाना में है, जिसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तल्ख टिप्पणी की। उनके तरफ से पेश होने के लिए मुकुल रोहतगी आए थे वकील, उनसे कहा कि क्या आपने अखबारों में आज जो छपी है खबर उसको देखा आपने, क्या एक संवैधानिक पद पर व्यक्ति का ऐसा स्टेटमेंट देना क्या लोगों के मन में संदेह पैदा नहीं करेगा? अगर हम कार्यपालिका में हस्तक्षेप नहीं करते हैं, उनका कहने का मतलब है कि जुडिशरी अगर कार्यपालिका में हस्तक्षेप नहीं करती है तो कार्यपालिका को भी जुडिशरी में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। ये सुप्रीम कोर्ट की सख्त टिप्पणी थी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बाकी देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहें LokmatHindi के साथ। नमस्कार।